नमस्कार, स्वागत है आपका myjyotish में। गुड़ मीठा होता है और रिश्तों को भी मीठा बनाता है। स्वाद और सेहत के साथ गुड़ पूजा और टोटके के भी काम आता है। यहाँ पेश है गुड़ के कुछ ऐसे उपाय जो हर संकट से बचाए। यदि आपको दुर्घटना से डर लगता है तो तांबे के बर्तन में गुड़ रखकर माँ लक्ष्मी के मंदिर में दान करें। ऐसा करने के बाद मंदिर में ही बैठकर माँ लक्ष्मी का पाठ करें। इससे आप आकस्मिक दुर्घटना से बचे रहेंगे। यदि आपकी कुंडली में सूर्य कमज़ोर है तो शुक्रवार को गुड़ खाकर जल पीकर कार्य प्रारंभ करें। यदि शुक्रवार के दिन गुड़ दान करें तो इससे आपके पितृ खुश होते हैं और आपको वैभवशाली होने का वरदान प्रदान करते हैं। शुक्रवार के दिन ब्राह्मण और गरीबों को अनाज में गुड़ मिलाकर दान करना चाहिए। इससे जीवन में आने वाले सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है। किसी भी प्रकार का भय हो तो तांबे के बर्तन में गुड़ रखकर हनुमान जी के मंदिर में दान दे और वहीं बैठकर धूप दीप जलाकर हनुमान चालीसा का पाठ करे। ऐसा कुछ मंगलवार और शनिवार को करे, फिर जब भी समय मिले तो श्रद्धा अनुसार करते रहे। इससे आपके जीवन का हर प्रकार का भय समाप्त हो जाएगा। भोजन में गुड़ का प्रयोग करने से सेहत में लाभ तो मिलता है, पर यह जानकर आप चौंक जाएंगे कि थोड़ा-थोड़ा गुड़ खाते रहने से धन की आवक बढ़ती है। हनुमान जी के मंदिर में गुड़ चना उनके चरणों में अर्पित कर ऋण मोचक मंगल स्तोत्र का पाठ करें, तत्काल लाभ प्राप्त होगा। साक्षात्कार देने जाते समय या घर से बाहर नौकरी की तलाश में निकलते समय रास्ते में किसी गाय को आटा और गुड़ खिलाकर जाएंगे तो सफलता प्राप्त होगी।